नमस्कार। Teachers academy online coaching institute से मैं हूँ अंबरीश शुक्ल मित्रों। विश्व हिंदी दिवस के उपलक्ष्य में प्रस्तुत है परिचर्चा, जिसका विषय है संयुक्त राष्ट्र की भाषा हिंदी। भारत एकमात्र ऐसा देश है जिसकी पाँच भाषाएँ विश्व की सोलह प्रमुख भाषाओं की सूची में शामिल हैं। 160 देशों के लोग भारतीय भाषाएँ बोलते हैं। विश्व के तिरानवे देश ऐसे हैं जिनमें हिंदी जीवन के बहुआयामों से जुड़ी होने के साथ विद्यालय और विश्वविद्यालय स्तर पर पढ़ाई जाती है। चीनी भाषा मंदारिन बोलने वालों की संख्या हिंदी बोलने वालों से ज़्यादा ज़रूर है, किंतु अपनी चित्रात्मक जटिलता के कारण इसे बोलने वालों का क्षेत्र चीन तक ही सीमित है। शासकों की भाषा रही अंग्रेजी का शासकीय व तकनीकी क्षेत्रों में प्रयोग तो अधिक है, किंतु उसके बोलने वाले हिंदी भाषियों से कम है। 1945 में संयुक्त राष्ट्र की आधिकारिक भाषाएँ चार थीं, अंग्रेजी, रूसी, फ्रांसीसी और चीनी। ये भाषाएँ अपनी विलक्षणता या ज़्यादा बोली जाने के बनिस्बत संयुक्त राष्ट्र की भाषाएँ इसलिए बन पाई थीं क्योंकि ये विजेता महाशक्तियों की भाषाएँ थीं। बाद में इनमें अरबी और स्पेनिश शामिल कर ली गई। विश्व पटल पर हिंदी बोलने वालों की संख्या दूसरे स्थान पर होने के संयुक्त राष्ट्र में शामिल नहीं किया गया है। यही नहीं, भारतीय और अनिवासी भारतीयों को जोड़ दिया जाए तो हिंदी पहले स्थान पर आकर खड़ी हो जाती है। भाषाई आंकड़ों की दृष्टि से जो सर्वाधिक प्रामाणिक जानकारियाँ सामने आई हैं, उनके आधार पर संयुक्त राष्ट्र की छह आधिकारिक भाषाओं की तुलना में हिंदी बोलने वालों की स्थिति निम्न है। मंदारिनी 80 करोड़ करोड़, स्पेनिश 40 करोड़, अंग्रेजी 40 करोड़, अरबी 20 करोड़, रूसी 17 करोड़ और फ्रेंच 9 करोड़ लोग बोलते हैं। जाहिर है हिंदी संयुक्त राष्ट्र की अग्रिम पंक्ति में खड़ी होने का वैध अधिकार रखती है। हिंदी के साथ एक और विलक्षणता जुड़ी हुई है। हिंदी जितने राष्ट्रों की जनता द्वारा बोली व समझी जाती है, संयुक्त राष्ट्र की पहली चार भाषाएँ उतनी नहीं बोली जाती हैं। हिंदी भारत के अलावा Nepal, Mauritius, Fiji, Suriname, Guyana, Trinidad, Tobago, Singapore, Bhutan, Indonesia, Bali, Sumatra, Bangladesh और पाकिस्तान में खूब बोली व समझी जाती है। भारत की राजभाषा हिंदी है तथा पाकिस्तान की उर्दू। इन दोनों भाषाओं के बोलने में एक रूपता है। दोनों देशों के लोग लगभग 60 देशों में आजीविका के लिए निवासरत हैं। इनकी संपर्क भाषा हिंदी मिश्रित उर्दू अथवा उर्दू मिश्रित हिंदी है। हिंदी फिल्मों और दूरदर्शन के कार्यक्रमों के जरिए भी हिंदी का प्रचार प्रसार निरंतर हो रहा है।
विदेशों में रहने वाले दो करोड़ हिंदी भाषी हिंदी फ़िल्मों, टीवी सीरियलों और समाचारों से जुड़े रहने की निरंतरता बनाए हुए हैं। ये कार्यक्रम America, Britain, Germany, Japan, Australia, Canada, Holland, दक्षिण अफ्रीका, फ्रांस, थाईलैंड आदि देशों में रहने वाले भारतीय खूब देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों की संख्या एक सौ इक्यानवे है और कुछ जगहों पर आपको एक सौ बानवे भी इसका डाटा मिल जाता है। संयुक्त राष्ट्र में हिंदी को आधिकारिक भाषा बनाने के लिए योग दिवस की तरह एक प्रस्ताव लाना होगा, जिस पर एक सौ उनतीस देशों की सहमति अनिवार्य होगी। यह सहमति बन जाती है तो संयुक्त राष्ट्र के विधान की धारा इक्यावन में संशोधन होगा और उसमें संयुक्त राष्ट्र की भाषा के रूप में हिंदी जुड़ जाएगी। भोपाल में हो रहे विश्व हिंदी सम्मेलन या इस तरह की जितने भी विश्व हिंदी सम्मेलन हो रहे हैं भारत और विश्व में, ये सब विश्व हिंदी सम्मेलन संयुक्त राष्ट्र की भाषा हिंदी बने इसकी कड़ी में एक एजेंडे के रूप में अपनी बात को प्रस्तुत करते हैं। इस मुहिम को आगे बढ़ाने के लिए सुषमा स्वराज, अटल बिहारी वाजपेयी और वर्तमान सरकारें भी प्रयासरत रही हैं। हिंदी संयुक्त राष्ट्र की भाषा बन जाती है तो इस देश की राष्ट्रभाषा बनने में भी ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ऐसा होता है तो भारतवासियों के लिए भाषाई दासता से मुक्ति का द्वार भी खुलने लग जाएगा। मित्रों, अगर हिंदी भारत की राष्ट्रभाषा नहीं भी बन पाए तब उतनी दुख की बात नहीं है, लेकिन भारत की जो हिंदी है वो विश्व में अगर संयुक्त राष्ट्र संघ की भाषा नहीं बन पाती है तो ये भारत के लिए दुख की बात है, क्योंकि हम उस स्थान को प्रतिपुष्ट करते हैं। हमारे लोगों की जो बोलने वाले लोगों की संख्या है वो भी पर्याप्त है और इस दृष्टिकोण से हम पहले स्थान पर हैं। आपको अलग-अलग डाटा मिल जाएगा विभिन्न पत्र पत्रिकाओं में, विकिपीडिया पर, बहुत जगह आप सर्च करेंगे तो आपको हर जगह मिलेगा कि कुछ जगह आपको मिलेगा कि हिंदी नंबर एक पर है, कुछ जगह मिलेगा कि मंदारिनी आपको नंबर एक पे है। लेकिन अभी लेटेस्ट डाटा जल्द ही आपको देखने को मिलेगा जिसमें आप देखेंगे कि विश्व की सबसे ज़्यादा बोली हिंदी बन चुकी है और ये कुछ वेबसाइटों ने अपने जो भी अनुभव है उनको प्रसारित कर दिए हैं। बहरहाल अभी आधिकारिक तौर पर अगर कहीं आपकी परीक्षा में पूछा जाता है तो हिंदी दूसरे स्थान पर, दूसरे पायदान पर अभी बनी हुई है। तो मित्रों, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ अपनी भाषा के प्रति आपका सम्मान, आपकी संवेदना बनी रहनी चाहिए। अपनी मातृभाषा को भी सीखिए, हिंदी को भी सीखिए, साथ ही साथ भारत की और क्षेत्रीय भाषाओं को बढ़ावा दीजिए, अंग्रेजी को भी बढ़ावा दीजिए, लेकिन बाकी सारी भाषाओं के चक्कर में आप अपनी भाषा को मत भूल जाइए। तो आज का ये महत्वपूर्ण परिचर्चा वार्ता आज यहीं तक है। फिर एक नई परिचर्चा और नई वार्ता के साथ आप सब, आप सबके सामने प्रस्तुत होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।